एक्सरसाइज 2.3 का सेकंड क्वेश्चन, 2.3 का सेकंड क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चंस थोड़े से इधर उधर हो सकते हैं, छोटे मतलब इधर उधर एज इन की मैं स्किप कर सकता हूँ क्योंकि सभी क्वेश्चंस एक जैसे हैं। तो जो क्वेश्चन स्किप मैं कर रहा हूँ आप नहीं करोगे, आप अपने रजिस्टर में प्रॉपरली करोगे उनको, ठीक है। The question is find the remainder when this polynomial is divided by x minus a. अगर हमें इस पॉलिनोमियल को x minus a से डिवाइड करना है तो इस पॉलिनोमियल में हमें x की वैल्यू क्या पुट करनी पड़ेगी, बताइए, आप खुद बताइए, समझदार बच्चे, चतुर बच्चे। अर्नव, x minus nine है वो। Yes Aditya. Piyush, y zero. X के प्लेस पर क्या पुट करोगे? Yes Tanvi, yes Aditya, yes Sanskriti. Last class में बताया था अगर आपको x minus ए से डिवाइड करना है तो आप x की वैल्यू इसका opposite sign means a put करोगे। It's a बच्चे Piyush, not nine, a, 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 ठीक है। तो हम शेयर्स आपको बता देता हूँ, जब भी हमें रिमाइंडर फाइंड आउट करना होता है तो जिससे हमें डिवाइड करना है, यहाँ क्वेश्चन में लिखा है x minus ए से डिवाइड करके बताना है कि रिमाइंडर क्या होगा, तो हम जिससे डिवाइड करना है उसको जीरो के इक्वल रखते हैं, उससे x की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, a उधर जाकर प्लस हो जाएगा और वो वैल्यू हम फिर डिविडेंड में पुट कर देंगे, जो भी आंसर होगा वो रिमाइंडर होगा। तो करते हैं आगे हम इसको सॉल्यूशन में। X minus, ये हमने मान लिया कि पॉलिनोमियल है x cube minus a x square plus six x minus a and x minus a zero इसका होगा a, x minus a equals to zero, x की वैल्यू a हमने पुट करी। On putting x in f x we get, we get a cube minus a into a square plus six a minus a. So a cube minus a cube plus six a minus a five a हो गया, a cube से a cube cancel हो गया, yes और no, so answer is five a. ये रिमाइंडर होगा जब हम x minus ए से गिवन पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, फाइव ए। मैं आपको लॉन्ग डिवीजन से डिवाइड करके दिखा देता, लेकिन अभी आपने लॉन्ग डिवीजन नहीं किया है तो वो जब हम करेंगे तभी बताऊंगा। ठीक है, किसी को कोई प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में बताइए, बताइए।
हाँ या ना, यस और no? No no no. Okay, excuse me. Tanvi, Sanskriti, Mukund, no. Good. Arna, Aastha, Saumya, Yash, ठीक है, किसी को कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। श्रेयस, चलो तो <clears throat> ये रिमाइंडर फाइव ए आया तो इसका मीनिंग क्या हुआ? X माइनस ए इसका फैक्टर है या नहीं है? Is x minus a a factor of given polynomial? हाँ, रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो इसका फैक्टर नहीं है। यस, ऑब्वियसली रिमाइंडर अगर जीरो के पार्ट और कुछ और बच रहा है, जीरो नहीं बच रहा है, तो इसका मीनिंग हुआ वो उसका फैक्टर नहीं है। हम्म, second question, check whether 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x. Again factor find out करना है तो हम रिमाइंडर थ्योरम का यूज करेंगे। हम चेक करेंगे कि रिमाइंडर जीरो आता है या नहीं आता है। अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो वो फैक्टर होगा, अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो वो फैक्टर नहीं होगा। तो यहाँ पर हमें क्या चेक करना है कि सेवन प्लस थ्री एक्स इसका फैक्टर है या नहीं है। दैट मीन्स हमें सेवन प्लस थ्री एक्स से डिवाइड करना है। तो हम सेवन प्लस थ्री एक्स से पहले एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। एक्स की value minus seven upon three बच्चे, नॉट पॉजिटिव नेगेटिव है ना, सेवन उधर जाकर नेगेटिव हो जाएगा, then seven over three. Yes, so now हम एक्स के प्लेस पर minus seven over three put करेंगे। आप मुझे पुट करके बताओ आंसर क्या आएगा, है या नहीं है, मैं ये पूछ नहीं रहा अभी। आप बस ये बताओ कि जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा क्या, रिमाइंडर आएगा क्या, जीरो आएगा या कुछ और आएगा, कुछ और आएगा तो क्या आएगा। ओके अर्नव, बाकी स्टूडेंट्स भी बताओ, जब आप इसको सॉल्व करोगे x के प्लेस पर minus seven over three put करोगे तो आंसर क्या आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करके करिए और बताइए। गुड।
किसी का हुआ सॉल्व? कैलकुलेशन लेंदी है I know, but ध्यान से करना। I need correct answer in first attempt. देखना नहीं है, नो यूज ऑफ कैलकुलेटर और any other instrument. Ninth class आपके लिए बहुत कुछ सीखने वाली क्लास है, ध्यान रखना। नाइन्थ में आप जो सीखते हो वो शायद ही आप किसी और क्लास में सीखो। नाइन्थ और इलेवेंथ ये दो क्लासेस होती हैं जिसमें आप बहुत कुछ सीखोगे। छोटी छोटी चीजें, क्वेश्चन को सॉल्व करना ही नहीं आना चाहिए, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है वो आप सीखोगे नाइन्थ क्लास में, जो कि आपको फिर फर्दर क्लासेस में बहुत हेल्प करेगा। Okay Sanskriti, let's see if so far मेरे पास दो आंसर्स आए, दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। I don't know which one is correct. Excuse me. Tanvi, okay, Tanvi और अर्नव, आप दोनों के आंसर्स मैच कर रहे हैं। चलो देखते हैं। Three answers so far. Calculation taking too much time. I assume कि सब कर रहे हैं बट कैलकुलेशन में टाइम लग रहा है। ओके आस्था, चलो देखते हैं। यश, इतना इजी, इतना सुंदर आंसर नहीं है इस क्वेश्चन का, स्टिल जस्ट चेक कि क्या गड़बड़ हुई। यहाँ पर थ्री तो एज इट इज थ्री रहेगा, माइनस सेवन का क्यूब मीन्स माइनस सेवन को जब आप थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आएगा minus three forty three. Okay Sanskriti, now check कि सही है या नहीं है। एंड थ्री का क्यूब, थ्री की मल्टीप्लाई जब थ्री टाइम्स आप करोगे तो आंसर आएगा twenty seven. Minus plus into minus minus होता है, सेवन सेवन आर फोर्टी नाइन होते हैं, थ्री एज इट इज आ गया। नाउ थ्री से ट्वेंटी सेवन हम कैंसिल कर सकते हैं, मल्टीप्लीकेशन में है, so we get minus three forty three पॉजिटिव क्यों बच्चे? जब हम थ्री, मैंने आपको बताया था जब किसी नेगेटिव चीज की, किसी भी नेगेटिव वैल्यू की पावर ऑड होती है तो आंसर हमेशा नेगेटिव आता है। आप खुद ही देखो, minus seven multiply by minus seven multiplied by minus seven, minus minus plus, plus into minus minus, seven seven are forty nine, forty nine seven are three forty three. ठीक है, ओके मुकुंद। तो minus three forty three over nine minus forty nine over three, दोनों का एलसीएम नाइन आएगा, दोनों का एलसीएम नाइन आया तो ये हो गया minus three forty three, three three are nine, three forty nine are one forty seven होते हैं, दोनों को ऐड करेंगे लेकिन साइन माइनस का आएगा, तो आंसर आया four ninety over nine, that's the answer. अब आपको अपनी मिस्टेक पता चल गई होगी कैलकुलेशन में। अगेन कैलकुलेशन बहुत ध्यान से करना है, प्लीज कैलकुलेशन मिस्टेक्स करना बंद कर दीजिए। जितना ज्यादा से ज्यादा आप कैलकुलेशन पार्ट पर वर्क करोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा टेंथ क्लास के लिए। सी नाइन्थ क्लास में मैं ये नहीं बोल रहा कि मार्क्स नहीं लाने आपको, लेकिन नाइन्थ क्लास में आपका मेन कंसर्न होना चाहिए कि आप ये छोटी-छोटी मिस्टेक्स एंड अभी तक की जितनी भी प्रॉपर्टीज आपको बताई गई हैं फर्स्ट क्लास से लेकर आज तक की, वो सभी याद होनी चाहिए। मिस्टेक्स बिल्कुल नेग्लिजिबल होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, तभी आप टेंथ में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। चलो, तो minus four ninety over nine answer आया, तो ऑब्वियसली रिमाइंडर जीरो तो नहीं है, रिमाइंडर जीरो नहीं है, since minus seven over three put करने पर रिमाइंडर जीरो नहीं आया, so it's not a factor of given polynomial. ये लाइन लिखकर आनी है, अगर आप यहाँ पर ही छोड़कर आ गए तो आपका हाफ मार्क हो जाएगा रिड्यूस, क्योंकि उन्होंने ये नहीं पूछा रिमाइंडर क्या बचता है या फिर सॉल्व करके क्या आंसर आता है। What they asked whether it's a factor of given polynomial और नॉट। अगर आपने टू द पॉइंट आंसर नहीं दिया तो आपके मार्क्स कट जाएँगे। So this statement is important. ठीक है, किसी को कोई प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में? No, we don't need to simplify further, that is fine, क्योंकि इसको आप कितना भी सिंप्लीफाई कर लो, अब तो आंसर जीरो आने से रहा है ना। माइनस फोर नाइनटी को आप नाइन से डिवाइड करोगे, आंसर जीरो तो आने से रहा, तो आप लिख सकते हो। हमें तो यही देखना है कि जीरो आता है या नहीं आता है। गुड, चलिए तो नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं, क्वेश्चन पर।
सेम क्वेश्चन है, इसमें हमें बताना है 2.4 का फर्स्ट क्वेश्चन कि x plus one किस किस का फैक्टर है। ये गिवन है पॉलिनोमियल और बताना है कि क्या x plus one इसका फैक्टर है या नहीं है। तो आप क्या करोगे, x plus one से पहले x की वैल्यू बताओ, x के प्लेस पर क्या पुट करोगे, जल्दी जल्दी बताओ, x के प्लेस पर आप क्या पुट करोगे। Yes Arnav, yes Sanskriti, yes Aditya, Piyush, negative one, not positive, negative one. X plus one है तो minus one. Yash, x plus one लिखा है तो माइनस वन करोगे, x minus one होता तो प्लस वन करते, ठीक है। हम x plus one factor को चेक कर रहे हैं तो x की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे। तो चेक करते हैं, x की वैल्यू हमने ली माइनस वन और इसको पुट कर दिया, माइनस वन का क्यूब माइनस वन ही होता है। Okay good Sanskriti, okay Arnav. Minus one का क्यूब माइनस वन होगा, माइनस वन का स्क्वायर पॉजिटिव वन होगा, प्लस इंटू माइनस माइनस हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, ये कैंसिल ये कैंसिल, आया answer zero. So answer zero है। सो हमें लास्ट में क्या लिखना होगा, yes x plus one is a factor of given polynomial. ठीक है, they are not asking about zero और remainder, they are asking about whether it's a factor और नॉट। तो आप रीजन लिखोगे, remainder is zero, so x plus one is a factor of <coughs> excuse me x cube plus x square plus x plus one. Easy question, किसी को कोई डाउट इसमें? सबके नाम लेता हूं एक बार मैं। आस्था, आरना, आदित्य, अर्नव, आर्यन, मुकुंद, पीयूष, संस्कृति, श्रेयस, सौम्या, तन्वी एंड यश। ओके, अच्छा ऑनलाइन में थोड़ा समझ तो आ रहा है ना, ऐसा तो नहीं है बिल्कुल आप ब्लैंक बैठे हो और कुछ समझ नहीं आ रहा, जैसा कि सब बच्चे बोलते हैं कि ऑनलाइन में तो कुछ समझ ही नहीं आता है। क्या आपको समझ आ रहा है जो आप पढ़ रहे हो? ओके गुड, ठीक है। सी जितना हम कर रहे हैं, जो मैं आपको समझाता हूँ, आपको टॉपिक क्लियर होना चाहिए समझ में। आप जो फेस टू फेस पढ़ोगे उसमें भी इतना ही आएगा जितना मैं अब यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ उसमें आएगा। बस डिफरेंस इतना होता है कि आप फेस टू फेस में काउंटर क्वेश्चंस बहुत बार कर सकते हो, आप हर लाइन पर रोक रोक के सर ये बता दो वो बता दो। यहाँ पर थोड़ा सा इंटरेक्शन नहीं हो पाता है, आई कांटेक्ट नहीं होता है, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। स्टिल अगर आप, जैसे मैं हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ और उसमें से अगर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट भी समझ आ रहा है तो that is more than enough. उसमें फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका ऐड कैसे होगा, जब आप इन सभी क्वेश्चंस की जो आप कर रहे हो, जो मैं अभी करवा रहा हूँ, इनकी जब आप तुरंत प्रैक्टिस करोगे। अगर आपने ये प्रैक्टिस नहीं किए क्वेश्चन जो आप आज कर रहे हो विद इन अ डे और टू, तो आप सब भूलते चले जाओगे। अगेन जब हम रिवीजन करेंगे या फिर आपके टेस्ट में क्वेश्चंस आएँगे तो आपको याद ही नहीं रहेगा और आप खुद ही कहोगे वो तो हमने तब किए थे अप्रैल में, अब इतनी देर का थोड़ी याद रहेगा। सो, इतनी देर का याद रखने के लिए आपको प्रैक्टिस करनी है। वन प्लस वन आपको फर्स्ट क्लास में सिखाया जाता है, टू होता है, लेकिन वो आपको आज तक याद है। क्यों याद है? क्योंकि आप एडिशन सब्ट्रैक्शन तब से करते आए हो, है ना। तो जितनी आप प्रैक्टिस करोगे, जितना आप करोगे इन क्वेश्चंस को, उतना आपके माइंड में वो बैठते चले जाएँगे। यहाँ पर हार्डवर्क मेरा थोड़ा है, आपका ज्यादा है। आपको प्रैक्टिस ज्यादा करनी है, मैं सिर्फ समझा सकता हूँ, आपके डाउट्स क्लियर कर सकता हूँ, लेकिन कैलकुलेशन मिस्टेक्स जो आपकी हैं, जो आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है प्रीवियस क्लासेस के, वो आपको प्रैक्टिस से ही इम्प्रूव करने होंगे। फाइन, लेक्चर मैं दे रहा हूँ एंड I know किसी को पसंद नहीं आते हैं कि क्या बोल रहे हैं sir, but it's my duty और मुझे लगता है कि आपको ये सब चीजें पता होनी चाहिए। चलो ये हो गया क्वेश्चन। अब हम चलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट पर। नेक्स्ट पार्ट में वी हैव दिस पॉलिनोमियल। तो बताओ क्या ये इसका फैक्टर है या नहीं है? Is it a factor? X plus one इसका फैक्टर है या नहीं है? Okay Arnav, okay Arna, okay Arnav. Arna आप ही बताओ क्या आंसर आ रहा है सॉल्व करने पर। Okay Arnav, <coughs> okay good. हाँ आंसर वन आएगा, जीरो नहीं आएगा। पुट करके देख लेते हैं। एक्स के प्लेस पर माइनस वन, माइनस वन की पावर फोर पॉजिटिव वन आएगा। सौम्या समझ आ रहे हैं ना क्वेश्चंस? हाँ, माइनस वन की पावर फोर वन होता है, माइनस वन की पावर थ्री माइनस वन होता है, माइनस वन की पावर टू वन होता है, माइनस वन माइनस वन होता है। So we get one minus one plus one minus one plus one. So one से वन कैंसिल, वन से वन कैंसिल, बचा one. Since remainder is not zero, so ये इसका फैक्टर नहीं है, not a factor.
चलिए अब आते हैं। Find the value of k in which x minus one. यहाँ पर इन्होंने बोला है कि x minus one given polynomial का फैक्टर है, पूछा नहीं है, बोला है कि फैक्टर है, तो k की वैल्यू बताओ। जब भी उन्होंने फैक्टर दिया हो तो आपको बस क्या करना है, यहाँ से आप x की वैल्यू कैलकुलेट करोगे, पुट करोगे और उसको किसके इक्वल रखोगे। फैक्टर है तो वो किसके इक्वल होना चाहिए बताइए। फैक्टर है तो जब हम पॉजिटिव वन वैल्यू रखेंगे तो वो किसके इक्वल आना चाहिए, जीरो के इक्वल आना चाहिए। तो आप उसको जीरो के इक्वल रख दोगे, जिससे आपको के की वैल्यू पता चल जाएगी। जैसे कि देखो फर्स्ट वाले पार्ट में हमने यहाँ पर x minus one factor दिया है तो हम x की वैल्यू वन पुट करेंगे। यस संस्कृति, x के प्लेस पर वन पुट किया और क्योंकि ये फैक्टर है तो वन पुट करने के बाद में आंसर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तो हम उसको जीरो के इक्वल रखेंगे। वन पुट करके इक्वल्स टू जीरो। संस्कृति थोड़ा सा चेंज आंसर में, so one plus one two हो गया, k as it is equals to zero, two उधर जाकर क्या हो जाएगा, नेगेटिव टू, तो k की वैल्यू आ गई माइनस टू। ठीक है, किसी को प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में? अगर आपको फैक्टर दिया हुआ है और आपसे पूछा है कि इसकी वैल्यू बताओ या कुछ भी ऐसा कुछ पूछा है, तो आप जस्ट क्या करोगे, उस फैक्टर में से x की वैल्यू या वेरिएबल की वैल्यू कैलकुलेट करके उस पॉलिनोमियल में पुट करोगे, पॉलिनोमियल में पुट करने के बाद में आंसर को जीरो के इक्वल रखोगे। सी मैं करके दिखा देता हूँ एक बार। पीयूष, सपोज करो मैंने बोला, जैसे क्वेश्चन में ही लिखा है, x माइनस वन इसका फैक्टर है, ठीक है, ये चीज तो समझ आ गई कि x minus one इसका फैक्टर है, यस और नो? ठीक है, तो फैक्टर है तो अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू वन इसमें पुट करूँगा तो आंसर किसके इक्वल आना चाहिए? फैक्टर होता है तो आंसर किसके इक्वल, जीरो के इक्वल आना चाहिए। तो मैं यहाँ पर x के प्लेस पर वन पुट कर देता हूँ और इसको इक्वल रख देता हूँ किसके, जीरो के, क्योंकि ये इसका फैक्टर है। ओके, और बस इसको सॉल्व कर दिया, one plus one plus k equals to zero, two plus k equals to zero, k की वैल्यू माइनस टू। अब आया समझ में? सपोज करो ये लिखा होता कि फैक्टर नहीं है, वो ये बोलते कि x minus one से डिवाइड करके रिमाइंडर पॉजिटिव टू बचता है या थ्री बचता है, चलो थ्री ले लेते हैं, रिमाइंडर थ्री बचता है। तो उस केस में हम यहाँ जीरो के प्लेस पर क्या पुट करते हैं, रिमाइंडर। यहाँ पर हम जीरो के प्लेस पर थ्री पुट करते, क्योंकि रिमाइंडर क्या है, थ्री है। फैक्टर है तो रिमाइंडर जीरो होना चाहिए, रिमाइंडर गिवन है तो रिमाइंडर रिमाइंडर ही होगा ऑब्वियसली। तो आपको अगर फैक्टर गिवन है आप जीरो के इक्वल रखोगे, अगर आपको रिमाइंडर दिया हुआ है तो आप उस रिमाइंडर के इक्वल रखोगे। बस ये चीज ध्यान रखनी है। मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बट बेसिक अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया है कि रिमाइंडर का कॉन्सेप्ट होता क्या है, फैक्टर का कॉन्सेप्ट होता क्या है, तब ये बहुत इजी है। अभी आगे और क्वेश्चंस आएँगे तो उससे पता चल जाएगा। जैसे कि सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में अगेन x माइनस वन इसका फैक्टर है, हमें k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो हम x की वैल्यू इसमें वन पुट करेंगे और आंसर किसके इक्वल रखेंगे, बताइए बताइए, आंसर किसके इक्वल रखेंगे? X के प्लेस पर वन पुट करके किसके इक्वल रखेंगे इसको, जीरो के, जीरो के, क्योंकि ये इसका फैक्टर है तो जीरो के इक्वल रखेंगे। यस, x के प्लेस पर वन पुट किया और इक्वल्स टू रखा जीरो, टू इंटू वन का square plus k into one plus root two equals to zero. K को यहाँ पर छोड़कर बाकी सब वैल्यूज को दूसरी साइड ले गए, ये प्लस टू है तो नेगेटिव टू हो जाएगा, ये पॉजिटिव रूट टू है तो नेगेटिव रूट टू, तो के की वैल्यू ये हो गई। दोनों नेगेटिव आएँगे बच्चे, अर्नब ब्रैकेट के बाहर लोगे नेगेटिव तब पॉजिटिव एक आएगा। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, अगर आपको थोड़ा सा सुंदर बनाना है आंसर को तो माइनस कॉमन ले लो आप, माइनस कॉमन लेते हो तो अंदर के साइन चेंज हो जाते हैं, जो माइनस होता है पॉजिटिव हो जाता है, जो पॉजिटिव होता है वो नेगेटिव हो जाता है। सो ये भी लिख सकते हो, दोनों ही आंसर करेक्ट है। यस संस्कृति, ठीक है। किसी को आप इसमें कोई डाउट? मुश्किल ही आते हैं ऐसे क्वेश्चन, ये बहुत इजी वाले क्वेश्चंस हैं। इस चैप्टर में और भी बहुत सारी चीजें हैं जो मुश्किल हैं और देने के लिए हैं एग्जाम में, बट आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। पूछो आदित्य।
नहीं, वो तो क्वेश्चन में दिया होगा बच्चे। देखो यहाँ पर क्वेश्चन में x माइनस वन दिया था, that's why we took x minus one. वो कुछ और देंगे तो आप वो लोगे, जिसे भी वो फैक्टर बताएँगे आप उसे लोगे। X माइनस वन लेना इज नॉट इम्पोर्टेंट, आप क्वेश्चन पर देखो कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, वैल्यूज कैन बी चेंज्ड। चलो ठीक है, इसमें बताओ के की वैल्यू क्या आएगी, सॉल्व करो और बताओ। जब आप x के प्लेस पर वन पुट करोगे और उसको जीरो के इक्वल रखोगे तो what will you get for k? Okay Arnav, okay Arnav, okay Sanskriti, तीनों के सही है, मतलब सेम है तो सही होगा। लेट्स सी, x के प्लेस पर वन पुट किया, so we get k into one square minus root two into one plus one equals to zero. So k minus root two into one root two होता है वन। K को यहीं पर छोड़ दिया लेफ्ट हैंड साइड में एंड बाकी सब वैल्यूज को ट्रांसपोज करके राइट हैंड साइड में ले गए। We get root two minus one, correct. इसमें k की वैल्यू क्या आएगी फोर्थ पार्ट में? ओके अर्नव, यश ध्यान से करो, रूट वन नहीं होता बच्चे, रूट वन कैसे आएगा? संस्कृति ठीक, okay. Arna, you missing something, थोड़ा सा गलत है आरना। ओके आदित्य, आदित्य संस्कृति और अर्नब का अभी तक ठीक है।
मुकुंद थोड़ा सा गलत, तन्वी करेक्ट, मुकुंद एंड आरना का सेम आ रहा है, तो, तो तुम दोनों ने थोड़ी सी मिस्टेक करी है, प्लीज चेक करो क्या किया है। के के साथ में भी कुछ था, आप उसको ट्रांसपोज करके नहीं ले गए। पीयूष टू नहीं, two answer no Piyush. See your bro entered the waiting room. कौन है your bro? I am not letting anyone enter जो ऐसे नामों से एंटर करेंगे। सो के x square minus three x plus k, x के प्लेस पर हमने वन पुट किया, माइनस वन, एक्स माइनस वन था तो वन पुट किया, we get k into one square minus three into one plus k, k plus k two k होता है और माइनस थ्री उधर जाकर पॉजिटिव थ्री, यस यश, टू इधर मल्टीप्लिकेशन में है, आरना एंड मुकुंद, क्या आपका ये टू के नहीं आया था? बताओ आरना एंड मुकुंद, बताओ जल्दी से, क्या आपका ये टू के नहीं आया सॉल्व करके? हाँ या ना? तो टू उधर जाएगा जब इधर मल्टीप्लाई में है, के के साथ में मल्टीप्लिकेशन में है, तो ट्रांसपोज होकर टर्मिनेटर में। पीयूष एक सिर्फ ये बताओ कि क्या चीज समझ नहीं आई, बताओ। यस आर, अभी तो मैंने बताया था आपको। टू के, के प्लस के क्या होता है बच्चे? ये तो आपने छोटी क्लास से पढ़ा है। के प्लस के क्या होता है? What is k plus k? Hmm, again calculation आप मेरी नहीं देखोगे, आप कैलकुलेशन खुद से करो। ये मत देखो कि ये के टू के क्या आ गया, ये तो आपको समझ आ गया, तो आप यहाँ से खुद सॉल्व करो। जरूरी नहीं है कि जैसा मैं सॉल्व कर रहा हूँ आप भी वैसे ही करोगे, नहीं। मेथड सेम हो सकता है लेकिन कैलकुलेशंस डिफरेंट हो सकती हैं, है ना। तो कैलकुलेशंस आपको खुद करनी है, instead of looking these step. आप इन स्टेप्स को देखकर ऑब्वियसली कंफ्यूज होगे। दैट्स वाई आई से कि आप मेरी कैलकुलेशंस को मत देखो, आप खुद से सॉल्व करो। अगर आपको क्वेश्चन यहाँ तक समझ आ गया है कि एक्चुअल में आपको करना क्या है, इफ यू नो दिस, तो उसके आगे आप कैलकुलेट कर ही सकते हो, उसमें कोई इश्यू नहीं होना चाहिए, है ना।
अब बताओ, do I need to repeat this question again? समझाने की जरूरत है? Are you sure? चलो ठीक है। स्टिल जब मैं प्रैक्टिस के लिए दूँगा और आपको फिर नहीं आते समझ में तो you may ask me, you can ask me. ऐसा नहीं है कि एक बार टॉपिक गया तो आप मुझसे पूछ नहीं सकते हो, कभी भी आप पूछ सकते हो। लेकिन जब भी आप क्वेश्चंस पूछोगे, सपोज हमने कोई टॉपिक पूरा फिनिश कर दिया और you have doubts from that topic, तो you have to be clear कि आपको डाउट है क्या। You can't say कि मुझे तो पूरा टॉपिक ही समझ नहीं आया, that's not acceptable, because आप पूरे टॉपिक के थ्रू आउट यस यस करते रहे, लेकिन लास्ट में अगर आप बोल रहे हो कि मुझे तो पूरा चैप्टर ही समझ नहीं आया, मुझे पूरा टॉपिक समझ नहीं आया, तो that's my failure कि आपको हर एक सेशन में मैं ठीक से नहीं समझा पाया। उस केस में आपका टाइम वेस्ट होगा क्योंकि आपको अगेन वो समझना होगा। तो बेटर है जहाँ पर जो समझ नहीं आ रहा है वहीं पर आप क्लियर करते चले जाओ। फाइन, यस, जितना आप पूछोगे, I appreciate कि तुमने क्लियर बोल दिया कि मुझे नहीं समझ आया, that is good. But क्या समझ नहीं आया था, के प्लस के टू के क्यों हुआ, वो आप खुद सॉल्व करते तो आपको खुद ही पता चल जाता। फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज क्वेश्चंस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं फैक्टराइजेशन के। इस पूरे चैप्टर में नो प्रॉब्लम हैपन्स। ये पूरा चैप्टर जो है इसमें फैक्टराइजेशन के बहुत सारे क्वेश्चन है। आप जब 2.5 एक्सरसाइज में देखोगे there are so many questions about factorization, and इससे पहले 2.4 में जो क्वेश्चंस हैं उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं फैक्टराइजेशन के। तो फैक्टराइजेशन के 4 मार्क्स के क्वेश्चन, 3 मार्क्स के क्वेश्चन, 2 मार्क्स के क्वेश्चंस बहुत आते हैं एंड डिफरेंट डिफरेंट वेज से आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड वाले आते हैं। फैक्टराइज करने के लिए आपको दो चीजों का ध्यान रखना होगा, ध्यान से सुनना इस चीज को। फैक्टराइज करने के लिए ज-, अभी तो आप जो हम स्टार्ट ही कर रहे हैं तो अभी हमें पता है कि हमें कौन सा मेथड यूज करना है, बट जब आप पूरा चैप्टर कर लोगे, there are so many questions, there are so many polynomials, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको फैक्टराइज कैसे करना है। फैक्टराइज करने के लिए हम या तो फैक्टराइजेशन का ही यूज करते हैं या फिर हम आइडेंटिटीज का यूज करते हैं। आइडेंटिटीज अभी हमने करी नहीं है, हम 2.5 से पहले करेंगे। दूसरा मेथड फैक्टराइजेशन है। फैक्टराइजेशन जो होता है वो हम, आपने 8th class में किया होगा, मिडिल टर्म स्प्लिट। किस किस को याद है ये मिडिल टर्म स्प्लिट?
मिडिल टर्म स्प्लिट याद है किसी को? संस्कृति को याद है, और किस किस को याद है? तन्वी को भी याद है। मिडिल टर्म स्प्लिट आदित्य को भी याद है। नहीं भी याद है मैं कराऊँगा। आई एम नॉट सेइंग कि आपको याद होना चाहिए, जाके एट्थ की पढ़ के आओ, ऐसा नहीं बोलूँगा, मैं बताऊँगा। आई एम जस्ट आस्किंग कि किस किस को आता है या किस किस ने एटलीस्ट नाम सुना है। यू कैन से कि सर हमने सुना है बट आता नहीं है। Okay Piyush, one of the most important चीज है ये मिडिल टर्म स्प्लिट, क्योंकि टेंथ क्लास में इसके दो चैप्टर्स हैं जो इसी पर बेस्ड है, मिडिल टर्म स्प्लिट पर ही। दो चैप्टर्स के अलावा बाकी जो चैप्टर्स हैं उनमें भी क्वेश्चंस हैं जिसमें मिडिल टर्म स्प्लिट आपको यूज करना होगा। सो, इसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है मिडिल टर्म स्प्लिट की, और ये अगर नहीं आता है तो आपको बहुत अच्छे से सीखना होगा। सीखने के लिए थोड़ा सा बेसिक मैं बता सकता हूँ, बाकी आपको प्रैक्टिस से ही इसको पक्का करना होगा कि आपके बिल्कुल दिलो दिमाग में ये बस जाए कि हाँ मिडिल टर्म स्प्लिट है तो हमें ऐसे करना है। देखो पहले मैं सिंपल एग्जांपल से बताता हूँ एक। सपोज करो फैक्टराइजेशन एक्चुअली होता क्या है पहले तो ये समझो। अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि ट्वेल्व के ट्वेल्व को फैक्टराइज करो तो क्या फैक्टर्स होंगे इसके, क्या करोगे आप, क्या आंसर दोगे आप मुझे? If I ask you factorise twelve तो आप मुझे क्या आंसर दोगे? आदित्य बच्चे three into three into two into two thirty six होता है बच्चे, not twelve. Yes Tanvi, yes Sanskriti, that is also correct. Yes Saumya, that is also correct. See when we talk about factorization तो उसमें हमें छोटे से छोटे पार्ट्स में इस नंबर को लिखना है जिसको फर्दर हम ब्रेक ना कर सके, मींस प्राइम फैक्टराइजेशन जिसे आप बोलते हो, है ना। आप ऐसे करके सॉल्व जो करते हो इसको बहुत सारे बच्चे एलसीएम बोलते हैं। It's not LCM, it's prime factorization. LCM दो या दो से ज्यादा नंबर्स का होता है। जब हम सिंगल नंबर का ऐसे करते हैं that is called prime factorization. तो इसमें हम छोटे से छोटे नंबर से स्टार्ट करते हैं, प्राइम नंबर से। Two six are twelve, two three are six, three one are three. So we write it like two into two into three. One को नहीं लिखते, बताओगे वन को क्यों नहीं लिखते? Can you tell me why one is excluded?
क्योंकि वन प्राइम नंबर नहीं होता है। क्या वन प्राइम नंबर होता है? कंपोजिट नंबर होता है? क्या वन कंपोजिट नंबर होता है? नहीं होता, नीदर प्राइम नोर कंपोजिट। तो हम वन को नहीं लिखते क्योंकि वो प्राइम नहीं होता है। तो फैक्टराइजेशन का एक्चुअल मीनिंग होता है हमें छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है उसको, लेकिन हर एक पार्ट के बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन होना चाहिए। We do not use negative और एडिशन साइन बिटवीन ब्रैकेट्स या बिटवीन नंबर्स। फाइन। तो जब पॉलिनोमियल्स को हम फैक्टराइज करते हैं तो उसका मीनिंग ये होता है कि हमें इसको छोटे-छोटे ब्रैकेट्स में कन्वर्ट करना है और उन ब्रैकेट्स के बीच में ना तो माइनस का साइन होना चाहिए ना प्लस का। दोनों ब्रैकेट्स के बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन या कोई भी साइन नहीं होना चाहिए। That is called factorization of polynomial. Yes, one natural number है, बिल्कुल है। सी, नेचुरल नंबर का कॉन्सेप्ट आप ऐसे ही समझ लो, ऐसी कोई भी चीज, ऐसा कोई भी नंबर जो नेचर में पाया जाता है। नेचर में वन पाया जाता है, नेचर में जीरो नहीं पाया जाता। जीरो हमारी एक इमेजिनेशन है, कुछ भी नहीं है तो जीरो लिख दो। सो that's why zero को हम नेचुरल नंबर कंसीडर नहीं करते। फाइन। हाफ कोई चीज नहीं होती है। अगर कोई आधा पत्थर, सपोज करो ये एक पत्थर है और इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, अगर आपको मैं ना बताऊँ कि ये तोड़ के बनाया गया है तो आप इसको एक और इसको भी एक ही कंसीडर करोगे। सो हाफ, हाफ कुछ नहीं होता है, वन थर्ड भी कुछ नहीं होता है, यस होल नंबर होता है जीरो। एनीवेज, ये फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़े थे और जब फर्स्ट चैप्टर दोबारा करेंगे अगेन बता दूँगा मैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा था पॉलिनोमियल्स के फैक्टराइजेशन में आपको ध्यान रखना है कि पॉलिनोमियल को छोटे-छोटे ब्रैकेट्स में ब्रेक करो और उन ब्रैकेट्स के बीच में कोई भी अदर साइन नहीं होना चाहिए। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ध्यान है आपको कि, कि, अ, कौन से होते हैं? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में जो हमने नाम दिया है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, वो किस बेस पर दिया है? टू टर्म्स पीयूष और what? Yes Tanvi, power two, highest power two या डिग्री is to, yes है ना। तो क्या ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है? आप मुझे बताओ। गिवन पॉलिनोमियल वन फर्स्ट जो दिया हुआ है, क्या ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है? यस है। तो ये ध्यान रखोगे आप, अगर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो उसके टू ब्रैकेट्स बनेंगे हमेशा, अगर क्यूबिक है तो उसके थ्री ब्रैकेट्स बनेंगे।
अगर बाय वैसे तो आपके कोर्स में बस यही दो है तो आपको इन्हीं पे कॉन्सेंट्रेट करना है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो उसे दो ब्रैकेट्स में कन्वर्ट करना है जिनके बीच में प्लस माइनस का साइन ना हो। क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो उसको थ्री ब्रैकेट्स में कन्वर्ट करना है जिनके बीच में प्लस माइनस का साइन ना हो। फाइन। अब आते हैं मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन, जो सबसे पहला हमारा टॉपिक है। मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन में सबसे पहले मैं आपको सिंपल सा क्वेश्चन देता हूँ। सपोज करो एक क्वेश्चन है x square plus twelve x, sorry seven x ले लेते हैं इसको, सेवन एक्स प्लस ट्वेल्व। वही बता रहा हूँ पीयूष, देखो अभी पता चल जाएगा। सपोज करो you have this quadratic polynomial और इसको आपको फैक्टराइज करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका काम क्या होना चाहिए, इसको पहले तो अरेंज करो। अरेंज मीन्स पावर्स के हिसाब से सबसे पहले जो टर्म आएगी वो सबसे हायर पावर, फिर उससे कम पावर वाली, फिर लास्ट में कांस्टेंट टर्म। ये ऑलरेडी अरेंज्ड है। उसके बाद में आपका काम क्या होना चाहिए, जो कांस्टेंट टर्म होती है जिसके साथ वेरिएबल नहीं है, उसकी मल्टीप्लाई मन मन में एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से करोगे। अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, चलो सब बताओ। What is coefficient of x square? <clears throat> Yes Piyush, yes Sanskriti, yes Tanvi, yes Aditya. ठीक है, तो ट्वेल्व की जब मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ट्वेल्व ही आएगा। तो उसके बाद में आपको अपने मन से, अब इसमें आपका काम चलेगा मेरा नहीं, आपको दिमाग लगाना है कि ट्वेल्व को, ट्वेल्व के कोई ऐसे दो फैक्टर्स करो, मींस ऐसे दो नंबर्स, कोई भी दो नंबर्स ऐसे जिनको मल्टीप्लाई करके तो आंसर आए ट्वेल्व, लेकिन जिनको प्लस या माइनस करके आंसर क्या आए सेवन। इसको हम मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन बोलते हैं। यस संस्कृति, यस आदित्य। पीयूष आप बताओ ट्वेल्व को या कोई ऐसे दो नंबर्स बताओ आप मुझे जिनको मल्टीप्लाई करके तो आंसर ट्वेल्व आए लेकिन प्लस करके आंसर सेवन आए। यस तन्वी। बाकी भी स्टूडेंट्स बताओ, काफी सारे बच्चों ने बता दिया which is correct. दो ऐसे नंबर्स जिनको multiply, yes Arnav, yes Mukund, जिनको मल्टीप्लाई करके ट्वेल्व आए बट प्लस या माइनस करके आंसर सेवन आए। यस अर्नव, यस पीयूष। तो हम क्या करते हैं, जो मिडिल टर्म होती है उसके प्लेस पर वो दो नंबर लिख देंगे। सेवन है तो सेवन के प्लेस पर three plus four into x plus twelve, फिर एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे Three x plus four x plus twelve और फिर दो दो के पेयर बना के इनमें से कॉमन लेंगे। कॉमन लेना आपको सभी को आता है। कॉमन का मतलब होता है जो दोनों चीजों में, दोनों टर्म्स में कुछ कॉमन नंबर है। अब इसका कॉफिशिएंट वन है और इसका कॉफिशिएंट थ्री है। वन और थ्री में क्या कॉमन आ सकता है बताओगे? वन एंड थ्री में क्या कॉमन आ सकता है? वन आ सकता है। यस, आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये जैसे एक्स स्क्वायर है तो इसको आप एक्स इंटू एक्स लिख सकते हो, प्लस थ्री एक्स है तो थ्री इंटू एक्स लिख सकते हो, प्लस फोर एक्स है तो two into two into x लिख सकते हो, और ट्वेल्व है तो इसे two into two into three into three बस। अब इनमें से आपको कॉमन लेना है, तो इसमें देखो इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, तो ये एक्स कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा ये वाला एक्स प्लस थ्री। इन दोनों में से क्या कॉमन आ सकता है? एक टू कॉमन आ सकता है, तो ये टू कॉमन ले लिया। एक और टू कॉमन आ सकता है तो एक और टू कॉमन ले लिया। बाकी कुछ भी कॉमन नहीं है। देखो इसमें एक्स है, इसमें एक्स नहीं है, इसमें थ्री है, इसमें थ्री नहीं है, तो अंदर क्या बचा? एक्स प्लस थ्री। फिर जो सेम ब्रैकेट है उसको कॉमन ले लिया, एक्स प्लस थ्री ले लिया, और बचा क्या? X plus two two jar four. ये फैक्टराइज हो गया। थोड़ा मुश्किल है, अगर नहीं आता है, किसी ने नहीं किया है उसको मुश्किल लग सकता है, I know, but करना तो पड़ेगा। यस आदित्य, कॉमन बच्चे, कॉमन क्या होता है? कोई भी ऐसी वैल्यू जो दोनों में आ सके। कॉमन तो आपको कुछ रिवाइज करने की जरूरत ही नहीं है। सपोज करो अगर मैं आपसे बोलूं ट्वेल्व एंड एटीन, इनका एचसीएफ बताओ। ट्वेल्व और एटीन का एचसीएफ क्या होगा? चलो बताओ। कॉमन का मीनिंग एचसीएफ ही होता है actually. No, HCF means highest common factor बच्चे, कोई ऐसा हाईएस्ट नंबर जो दोनों को डिवाइड कर सके। हाईएस्ट नंबर आपको बताना है जो इन दोनों को डिवाइड कर सके। Two is the least common factor हो गया इनका। Tanvi, no, Tanvi and Sanskriti, there is another number. Piyush no, yes Tanvi now correct. Piyush no, again no, no Aastha, nine की टेबल में ट्वेल्व नहीं आता Aastha. Yash, two is least number. Highest बताइए जो सबसे बड़ा हो। Yes Arnav, no Aastha, yes Piyush, now you got it. Yes Aditya. See twelve six की टेबल में भी आता है, ट्वेल्व एटीन भी सिक्स की टेबल में आता है। और अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप सिंपल फैक्टर्स करो, two into two into three twelve होता है, और एटीन क्या होता है, two into two into three into three. तो एच सी एफ क्या होगा, आपने पढ़ा होगा ऐसे कर करके बच्चों की तरह जब करते हैं, एक तो टू आया, एक और टू आया, और दो तीन चार, सॉरी ये एक टू यहाँ नहीं आएगा, my mistake, two into three into three था ये, यस एटीन। हाँ एक टू आया और एक थ्री आया, दैट्स इट। तो टू इंटू थ्री क्या हो गया इसका एचसीएफ। अगर आपको एचसीएफ नहीं आता है तो आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो। सो टू इंटू थ्री, देखो अब इसमें टू है लेकिन इसमें टू नहीं है, इसमें एक थ्री है लेकिन इसमें थ्री नहीं है, तो हम बाकी नंबर्स को नहीं ले सकते। जो कॉमन होंगे हम सिर्फ उनको लेंगे। तो एक टू आया कॉमन, एक थ्री आया, मीन्स आंसर क्या हो गया सिक्स। तो ट्वेल्व और एटीन का एचसीएफ सिक्स हो गया। इस तरह से इसी को कॉमन लेना कहते हैं। पीयूष गॉट इट कि कॉमन कैसे आपको लेना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो ये क्वेश्चंस हम नेक्स्ट क्लास में ही करेंगे। आ, ये ध्यान रखना कि जो मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन के क्वेश्चंस हैं वो बुक वाले तो बहुत कम आते हैं, बाहर के क्वेश्चन रूट वाले स्पेशली जो टीचर्स के फेवरेट होते हैं अंडर रूट वाले, वो बहुत आते हैं। तो वो हम प्रैक्टिस सेपरेटली करेंगे उनकी। मैं किसी भी दिन एक अलग से क्लास लेकर उसमें सिर्फ प्रैक्टिस सेशन ही रखूँगा जिसमें आप middle term factorisation different different type के करोगे, सो डैट आप बिल्कुल इसमें पक्के हो जाओ और आपको कोई भी फिर दिया जाए। I will let you know, अभी तो नहीं, let me recover a bit, थोड़ा सा मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है तो दैट्स नो एक्सक्यूज, तो जल्दी रखूँगा मैं, डोंट वरी। सेल्फ प्रैक्टिस के लिए संस्कृति अभी फिलहाल आ, अगर आपको सेल्फ प्रैक्टिस करनी है टॉपिक्स की तो I can provide you assignments. Book अगर आपको करनी है बुक अभी तो स्टार्टिंग फेज में मैं आपको you can go with see, don't go with R D Sharma. R D Sharma मैं कभी भी प्रेफर नहीं करता, ना मैं सजेस्ट करता, सो आर डी शर्मा मत करना। You can go with R S Agarwal भी, वैसे तो आर डी शर्मा जैसी होती है थोड़ी थोड़ी, but you can go for that. And then you can go with Arihant all in one. But again आपको मैं जितने भी असाइनमेंट्स प्रोवाइड कराऊँगा वो सारे बुक्स के कलेक्टिव असाइनमेंट्स होंगे क्वेश्चंस के। So just wait a bit, थोड़ा सा वेट करोगे तो बहुत सारे असाइनमेंट्स आपको मिल जाएँगे एंड आई डोंट थिंक कि आपको बुक लेने की जरूरत पड़ेगी। I use you like all in one and what it's name, R S Agarwal, R D Sharma के selective questions, then Upadhyay, then I have this Mamta Batra book. इन सभी के क्वेश्चंस जो आपके कोर्स के हैं, जो आपसे रिलेटेड हैं, वो मिक्स करके मैंने असाइनमेंट्स बनाए हुए हैं।
वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा। सो, आप उनको कर लोगे तो मोर देन इनफ होगा। स्टिल उसको करने के बाद भी अगर आपको टाइम बचता है तो you can choose any of the book. अगर आपने वो असाइनमेंट कर लिया तो you can do all the questions, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। So I am just waiting कि ये चैप्टर uh, फिनिश हो जाए तो मैं एक साथ, क्योंकि मेरे पास बहुत बड़े बड़े असाइनमेंट्स हैं, उसमें ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं और मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं। I don't prefer कि टॉपिक वाइज मैं आपको क्वेश्चंस दे दूँ, ऑब्वियसली वो आप इजीली कर लोगे। I want कि मैं मिक्स करके क्वेश्चंस दूँ जिससे आपको खुद दिमाग लगाना पड़े, इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, इसमें कौन सी थ्योरम लगेगी। So just wait for few days, मैं अपलोड करूँगा and you may refer them. ठीक है, मोस्ट welcome. चलो आज के लिए बस इतना ही, आज इतनी क्लास, ये मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, कल साइंस की क्लास में मिलते हैं। आप जा सकते हैं।